दोस्तो छोटू यादव जो है उस्तो उनका एक लर्गी के चक्कर में मौत हो गया दोस्तो वो मौत नहीं बोल सकते हैं उसको एक साजिस करके मारा गया था दोस्तो आप लोग को बता दे कि छोटू यादो का मौत हो तो गया है यह जो आप वीडियो आर्दी का देख रहा है यह बहुत ही अंदर से दुखी है और दोस्तो इनको अब पता चल लाया है कि भाई इस दुनिया में कितना मतलबी लोग है दोस्तो यह लरकी हर जगा को हर जगा केस करके आ गई है लेकिन अभी इस मामले को बहुत सारा समय बित गया है लगभग महीना बित गया है अभी तक कोई करवाई नहीं हो पया है क्यों नहीं हो रहा है और कैसे होगा आईए समझते हैं नमस्कार दोस्तों आप सभी को हमरे चैनल पर स्वागत है सबसे पहले दोस्तों स्क्रीन पर देख रहा है यह वीडियो में आपी अपने पती को माला चाहा रहे हैं नहीं कि दोस्तों बहुत थी दुख होकर गाना पताया है यह लरकी इतना ज़्यादा अभी टेंसन में है क कुर्द यह हर जगह हर जगह हर तरीगे से अजमा कर देख लिया केस भी हर जगह से कर दिया लेकिन डुस्तों आर्वति को हरे वालो Hat को कोई शाजा नहीं हुआ है दोस्तों पताच दि आ Shouldn't lö Variant दोस्तों ये स्क्रीन पे जो देख रहे हैं ये छोटु यादो का मा है जो बहुत थीरो रही है अपने बेटे के सोग में दोस्तों आप लोग समझ सकते हैं कि छोटु यादो का जो परिवार है कितना ज्यादा दुखी है और दोस्तों उन लोगों को भी कहना है कि छोटु का जो भी हथियारा हो उन सब को साजा मिलना चाहिए और दोस्तों ये सारे लोगों का भी परियास है कि छोटु को जो भी मारा है सब जेल के अंदर नहीं तो कोई बारा साजा होना चाहिए क्योंकि दोस्तों अगर साजा होग तो साइध अगला व्यक्ति भी सुधरेगा दोस्तों बिहार में सरकार को हमेंसा डिलाईड आता है और जब तक एक व्यक्ति को जो अपराद करता है उनको शाजा नहीं मिलेगा जब तक एक दूसरे से लोग सुधरेंगे नहीं करवाई कैसे होगा दोस्तों आप लोग को पता दे करवाई करने के लिए आरती को खुच जाना होगा किसी के साथ में लेकर यानि कि छुटू यादब का भी घर पे हैं तो उन्हीं के परिवार वालों को जो बड़े व्यक्ति हैं उनको साथ ले जाकर अपनी हाज से प्रेशनली वहां पर जाके ब्यान दे और केस बेगरा कर सकती है दोस्तों तभी सुनबाई होगा नहीं दोस्तों अभी आप लोग देख रहे हैं कि छोटू यादब का मा और फीता जी जाते हैं और केस करने दोस्तों उन सबका बात का कोई वहलू नहीं रहेगा जब तक आरती नहीं जाएगी तब तक कुछ नहीं हो पाएगा यह मामला धिरे-धिरे दपता जा रहा है दोस्तों अगर तब गया तो साय छोटू का हाथियार का साजा नहीं हो पाएगा और उस छोटू यादब का मा और पीता जी ऐसे ही रोते रहा जाएंगे दोस्तों उनका भी कोई उमीद है और उनका भी कोई सपना है कि मेरे बेटा रहता तो आज ये करता लेकिन अभी बेटे का सब का हालत क्या हो गया है दोस्तों इस जगह पर कोई भी रहता तो यही हालत होता और कोई वेक्ति अपने बेटा को क्षوया है तो बहाई पर्यास करे की मेरे बेटा को हाथियार यह आप इस वीडियो से समझ गये होंगे और आरती जाकर ही छोटू को हतियारों को जेल भेच सकता है उसतों आप लोग बताई है कि आरती को जाना चाहिए हर जगा या नहीं दोस्तों उम्मीद करते हैं यह वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो वीडियो को ल अगले बड़ा वीडियो के साथ तब तक लिए नमस्ते पड़ाव लगे हो जय हिंद वंदे मात रहूं